उत्राखंड की त्रिवेंद्री सरकार का गाय प्रेम किसी से छिपा नहीं है। के दार पुरम शेत्र में स्थित कांजी हाउस में पिछले कुछ महीने में 105 गायों की मौत हो गई और सरकार को इसकी खबर तक नहीं। आखिर क्या है ये पूरा मामला आई आपको इस रुपोर्ट में दिखाते हैं। उत्राखंड सरकार गौस अनरक्षन गाय सनवर्धन की बड़ी बड़ी बाते तो लगातार खूप कर रही है। लेकिन कांजी हाउस में बन गायों की हालत इतनी बड़तर हो गई है कि देख रेक क्या भाव में लगातार इनकी मौत हो रही है। परवाही से सवाल खड़ा होना तो लाजमी है। नतीजा आए दिन इस कांजी हाउस में गाय काल के ग्रास ने समा रही है। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं बलकि कांजी हाउस में मौजूद तस्वीरे बया कर रही है। कांजी हाउस में गायों की स्थिती देख कर किसी को भी दया आ जाए। जिन गायों की सेवा के लिए डॉक्टर और करमचारियों को तैनात किया गया। उन्हीं की इस लापरवाई के कारण वो तिल-तिल कर डम तोड रही है। इस वक्त कांजी हाउस में 435 गाय मौजूद है जिनके खाने पीने का इंतिजाम करने के अलावा अन्य सुविदा मुया कराने का जिम्मा शेहरी विकास के पास है। कांजी हाउस में गायों के स्थिती को लेकर जब हमारी टीम ने मौके पर पहुच कर कांजी हाउस में काम कर रहे करमचार्यों से बात करनी चाही तो कोई भी कैमरे पनाने को तैयार नहीं हुए। जबकि स्थानी जंता कांजी हाउस में गाई की डूरदशा और आए दिन होने वाली गाई की मौत से बहुत ज़ादा दुखी हो रही है इसी शेतरे के ही तेजपार ने कांजी हाउस की आखो दे की तस्वीर बया की आप भी सुनिये क्या कहते इसी शेत्र के रहने वाले तेज बाल और कल फिर मर जाएगी चार पांच इनके चारे का पैसा सरकार खारी है और यहां है गायमाता सड़री है इनकी सुद लेने के लिए कोई भी नहीं है यहां पर कितना दुखत मानते हैं आजी मैं तो कहा हूँ आजी मर जाओं मैं यह तो इतने दुख बरी कानी है मुझे तो बहुत गंदा लग रहा है कि यह तिल-तिल मर रही इनसे बढ़िया तो इनने आजाद कर दिया जाए क्या फैदा हो रहा है यहां पर ना कोई चारा है ना पानी है ना देख बालवाड़ा है और जी यह जो करमचारी है इनसे पूछे भई यहां पर क्यों क्यों न मियान में नहीं है अब और 103 जुलाई से और जुलाई जुलाई में मरी है तो बहुत चंता का विसे हैं और इसकी में जाच करूंगा तो सफाई की विवस्ता होनी चाहिए और सफाई जब हम हम खुछ साबसुत्रे रह सकते हैं तो जानवरों को भी हमें साबसुत्र रखना कराती है कृति कांजी हाउस में जो है वहां हमारे जानवरों की संख्याद ज्यादा है और बहुत जल्दी करने वाले हैं इस समस्या का निजाज जो है उसको शिफ्ट करके और बड़ी जगह जो होगी तब ही समस्या का समधान हो पाएगा झाल झाल